नमस्कार कैसे हैं आप उम्मीद करती हूँ आप बहुत अच्छे होंगे आपका बहुत-बहुत स्वागत है हैपी पेरेंटिंग में देखें मॉमीज हम पेरेंट्स जो होते है अपने बच्चों को लेके बहुत ज्यादा वरी होते है और एक जो कॉमन एक हमारी टेंशन होती जिससे बच्चा हेल्दी वे में वेट गेन जरूर करेगा तो चलिए शुरुआत करते हैं अपनी रेसिपी की दोस्तो बच्चों के वेट गेन के लिए आपको अपल प्यूरी कुछ इस तरह बनानी है जिस तरह मैंने बनाई है आपको एक गहरा पैन लेना है जिसमें आपको करीब दो ग्लास पानी डालना है इसके बाद छिला हुआ एपल जो कि मैंने पीसेस कर लिया है वो इसमें डाल दिये है और आपको इसमें अब डालना है दो से तीन खजूर ध्यान रहे खजूर के आप बीज जरूर निकाल दें अब इन्हें करीब 5-7 मिनट बॉयल होने दें जब तक ये पानी आधा ना हो जाए और सेब गल ना जाए अब देखिए हमने आपल और खजूर उस पैन से निकाल लिये हैं कुछ लोग क्या करते हैं कि उस पानी को भी यूज करते हैं बर हम यहाँ पानी यूज नहीं करेंगे जो बॉयल्ड वॉटर उसमें था हम उसको यूज नहीं कर रहे अब हमें सबसे पहला काम करना है जो खजूर उबल गए हैं उसके चिलके उतारनी हैं क्योंकि चिलके बच्चों के गले में फस सकते हैं और उनको फंदा भी लग सकता है तो इसलिए आप खजूर के चिलके जरूर निकाले अब खजूर के चिलके निकालने के बाद सेब को और खजूर को दोनों को मैश करिए या तो आप मैशर की मदद ले सकते हैं नी तो फोक की भी मदद से अच्छे से मैश हो जाएगा देखे मैंने इसमें कुछ पी ना चीनी ना गोड़ ना हनी कुछ भी आड़ नहीं किया इसको आप बच्चों को खिलाएगे जिब 6 महीने से बच्चा आपका अगर बड़ा है तो आप उसे खिलाएगे ना तो इससे बच्चे का वेट डेफिनेटली गें होगा और ध्यान रहे वेट गें होगा वो भी हेल्दी वे में तो देखा मॉमीज आपने कितनी जल्दी ये रेसिपी भी बन गई और बच्चे के लिए भी बहुत हेल्दी है आप भी किसे खा सकते हैं अगर आप अंडर वेट है तो तो मॉमीज आज के वीटियो में फिलहाल इतना ही लेगन ऐसे ही कई और रेसिपीज है जो इंतिजार कर रही है बस आने का और अगर आपको कोई डाउट है कोई सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं फिलहाल के लिए नमस्कार